स्टेप मर्दर और स्टेप सन के बीच में अफेर हो जाता है बर अचानक से फादर की डेथ होके इसके बीचे को ने या आज की हमारी मुवी की मिस्टरी है हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको विकेड माइंड्स ये 2003 की एक त्रिलर मुवी एक्सप्लेंट करने वाला हूँ इसमें बहुत सारे ट्विस्ट एंड्स आते है और एंडिंग भी ट्विस्टेड है तो अंतक इस वीडियो को ज़रूर देखेगा अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजिए अब बिना किसी देरी के एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और एलडगा अपनी जान बजा कर घर से भागता हम देख सकते है यह भागते बागते एक लिफ तक आ गया अब इसके बाद यही हमें स्टोरी बताना स्टार्ट करता है वो गहता है अपनी एजुकेशन कंप्लेट करकर फिर से घर आ रहा था बच्पन में उसके फादर उसकी मदर को छोड़कर चले गए थे बाद में उसकी मदर की डेथ हो गई वो अकेला ही रहता है पर फादर ने उसे वैकेशन के लिए बुला लिया उसके फादर हमेशा बीजी रहते है पर फिर भी इनकी रिलेशन्शिप को एक चांस वो देना चाता था वो घर पर आया अपनी मेट से मिला जो बच्पन में उसका खैल रखती थी एक दूसरे से मिलकर बहुत खुश थे होल्डन फिर अपने फादर को ढूणते वे उनकी बेटरूम में गया वहाँ पर लाना ब लाना ने उन्हें होल्डन से इंट्रडूस करवाया वो कहते हैं यह मेरी वाइफ है इस बात से वह सप्राइज था पर फादर लाना के साथ खुश है आज राज आक्षन और पार्टी थे फादर जड़ा बीजी हो गए तो लाना और होल्डन बात करते हैं इनका मिलना दोस्ता पकलूंस लेज़ा तुम-से थे मजाग लेता हुआ का तुम तो बहुत धे हैंसम हो तुम्हारे गल्फरेंड होगी होगी उसने मुझे द्धोका दिया था लाग्यृट कहती है तो दोबहुत अच्छी धेन मिलेती पर रइम यमृत करना उसके फ्रेंड है उससे मि की प्राइज होती है रिलेशन्शिप की भी इसका मतलब फादर को रखता है लाना सिर्फ पैसों के लिए उनके साथ है यह सब बाते कर रहे थे तो इनके साथ फादर का लॉयर हैरी भी था हैरी और लाना को कमफेटबली बात करता देखकर फादर जेलस हो गए लाना उससे समझाती है कि ऐसा कुछ भी नहीं होलने देखता है उससे लगता है कि जिस तरीके से उसके फादर उसकी मदर को मारते थे लाना को भी उसी तरीके से अब्यूस करते है इसके बारे में उसने लाना से बात की पर लाना कहती है कोई भी प्रॉल्बम नहीं है आज करदे फादर होल्डन के साथ स्पेंट करना चाहते थे अपनी न्यू कार वो उसे दिखाते है होल्डन को एक आर बहुत पसंद आई थी पर फादर अपनी कार को उसे टच भी नहीं करने देते हैं इसके बाद दोनों फादर के ओफिस में आये पूरा डेस्पेंट करने वाले थे पर जाने से कुछ काम आ जाता होल्डन अक्यलाई घर पर आ गया लाना वुश्तिक इतने जल्दी क्यों आके लाना उसे हैती है तुम्हारे फादर के साथ आज रात मेरा डिनर था वो भी उसने कैंसर कर दिया वो कहती है क्य पर लाना इसके उनर को जानती है चावी ढोन कर या अंदर घुश गए ड्रींस करते हुए एक दूसरे के बारे में जानते है लाना चोटे से टाउन से आती है उसकी बचपन और उसकी लाइफ ये बहुत ही हाट थी होल्डन के फादर कितने अजीब है इसके बारे में भी उ होल्डन नोटिस करता है ब्रेकफास्ट की वग फादर ने उनकी मेड को उसका बड़े था इसके लिए अच्छा सा हॉलिडे प्लान दिया वैसे लोग फादर को फिगर आउट नहीं कर पाते कभी कभी बहुत ही अच्छी चीज़ें करते हैं तो कभी बहुत ही घटिया इसक से हैती है कि हमने जोबी किया एक गलती थी इसे भूल जाना ये ट्राय तो करना चाते है पर हमने आपको रोक नहीं पाते फिर से इंटिमेट हो गए रात में फादर की नीन खुली तो होल्डन के रूम ने आते हैं लाना बहुत ही डर गई थी वही पर छुप गई फादर न में लाना के फादर उसे अब्यूस क्या करते थे जैसे उसकी सिस्टर बड़ी हुई वैसे उसे भी अब्यूस कर सकते थे तो एक दिन लाना ने उन्हें बहुत ही ड्रंक कर दिया उसके फादर को मगर मर्च की शिकार करने की आदत थी वह उसी ड्रंक हलत में बोट पर शिका रखता है यह सब बाते कर रहे थे तो फादर होल्डन के एजूकेशन के बारे में बताते हैं निकोल ने उसका फ्यूचर प्लान उससे पूछा तो होल्डन कहता है मुझे आर्किटेक्चर में बहुत इंट्रेस्ट है फादर को बात सही नहीं लगी वहते हैं इससे तुम्हार फादर की वज़े से गुस्सा है घर पर वो लाना से मिला उसे कहता है वो हमेशा मेरी लाइप मैनुपलेट करते रहेंगे उसे यहां से निकल जाना है लाना कहती है मुझे भी तुम्हारे साथ रहना है उसे प्यार करने लग गई थी अगली दिन होल्डन और उसके फादर यह शिकार की ले गए शिकार करते वक्त उसके फादर सरकल ले रहे थे होल्डन के पास आज ऑपर्चुनेटी है वो गर चाहे तो अपने फादर कु मार सकता है उसने आईम तो किया पर अपना मैंड वह चेंज कर देता है घर आकर उसने अपने फादर के लिए मिल शिक बना फादर अपने मैरेज की फोटोस देखते हैं कहते हैं यह उस दिन में बहुत ही खुश था पर आज कल उसे लाना पर शक है उन्हें लगता है कि शायद लाना का किसी के साथ अफेर चल रहा है इस बात से होल्डर नर्वस हो गया फादर ने कहा कि मुझे जल से जल कुछ ना कु होल्डर डर चुका था तो लाना को मिलने के लिए एक मॉटल में बुलाता है उसने कहा कि फादरों को शक चला गया है उनके बीज में जो भी है एक कंटिन्यू हो नहीं सकता होल्डर अब इस टाउन से दूर जाने वाला था लाना कहती कि मुझे भी तुमारे साथ लेकर चल इस बेगर ने उसे टाइम और कुछ पैसे मांगे होल्डर ने उसे 100 डॉलर दे दिये इसके बाद वो घर पर आकर अपने लिए ड्रिंक वेगरा बनाता है उसने हॉल में देखा तो शौक था क्योंकि उसके फादर का मर्डर हो चुका है पुलिस बुलवाई गी उन्होंने देखा कि उसके फादर पर बहुत सारी इंजूरीज है वो होल्डर से और लाना से क्वेशन्स करते हैं पुलिस ने बुझा कि तुम कहा थे होल्डर कहता है कि मैं मूवी देख रहा था लाना का कही भी अता पता नहीं था वो लेट 11 वजे घर बर पहुशती है पुलिस उसे पुझते हैं तुम कहा थी लाना ने कहा मैं मेरी फ्रेंड निकोल के साथ डिनर कर रही थी रात में होल्डर लाना के रूम में आता है तो बहुत सारे वैसे लेकर रात में कही जा रही थी होल्डर ने पुझा कि यह क्या है लाना कहती है हम दोनों जब इंटिमेट हुए थे तो मेरी फ्रेंड निकोल ने हमें देख लिया था उसके पास हमारा विडियो टेप है अगर ये टेप पुलिस को मिल जाता है तो इन दोनों पर ही शक आएगा तो इसी वज़े से निकोल उन्हें ब्लैकमेल कर रही थी यही पैसे दिने के लिए लाना जा रही थी होल्डन को कुछ भी गलत करने से रोक लिया फादर का लॉयर जिसका नाम है हैरी यह होल्डन से कहता है तो मैरे फादर के बास सब कुछ था सिर्फ जवानी नहीं शायद यही चीज वो लाना के साथ ढून रहे थे फुलीस को लगता है जिसने तुम्हारे फादर का मर्डर किया वो बहुत स्ट्रॉंग होगा लॉयर को लाना पर शक है यह शायद उसने किसी के हेल्प से यह मर्डर किया लाना अकेली थी तो होल्डन इसे के बारे में उसे कन्फरंट करता है लाना को लग रहा था शायद होल्डन ने मर्डर किया उसे कहती है मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगी यह दोनों एक दूसरे पर बिल्यू नहीं करते अब थोड़ा टाइम बीच चुका था शान दोकर होल्डन और लाना बात करते होल्डन ने का फादर मेरी मदर को बहुत मारते थे उसे अकिला छोड़ कर चले के जब वो बिमार पड़ी फिर भी उसका हाल बुचने के लिए नहीं आए मैं उन्हें हेट करता था मेरी मदर को अब्यूस करने के लिए तुम्हें मारने के लिए लाना कहती कि तुम्हारे फादर ने मुझे कभी भी नहीं मारा होल्डन ने लाना के हाथ पर जो निशान देखे थे इस जिम में वर्क आउट के वज़े से हुए थे इसके बाद लाना निकोल को पैसे देने के लिए जा रही थे होल्डन लाना पर ट्रस नहीं करता लायर को शक है कि शायद होलडन ने अपने फादर को मार डालां, होलडन ने पुलिस से खाया था, कि उस राढ़ मोवी देख रहा था, पर लायर ने पता किया है, कि उस दिन कोई भी शो नहीं हुआ, Lawyer को एक टेप भी मिली थी जिसमें Lana और Holden ये دونओं इंटिमेट हो रहे थे Holden उसे सब कुछ सच बताता है कहता है उस दिन मॉटेल में हम लास्ट टायम मिले थे Lawyer ने फिर बूचा कि किया Lana तुमारे साथ ही थी Holden कहता है कि मुझे नीन आ गई थी तो वहाँ से चली गए लाना पर शक और वी बढ़ चुका था लॉयर कहता है अगर तुम तुमारे फादर के मर्डर के इलजाम में जेल में चले गए तो लाना को सब कुछ प्रॉपर्टी मिल जाएगी वो तुमें फ्रेम करना चाहती है रात में जब होल्डन घर में अकिला था तो उसे लगा कि वहाँ कोई है अपनी फादर की कार वो देखता है तो वहाँ पर एक लेटर पड़ा हुआ है ये लेटर होल्डन का सुसाइड लेटर है और इस लेटर में होल्डन ने कन्फिस किया है कि उसने अपने फादर को मारा इसका मतलब है होल्डन को अब कोई मार कर उसे मर्डर के लिए फ्रेम करतेगा होल्डन सावधान हो गया उसने घर के बाहर लाना को देखा उसके पास गन थी उसे फाइट करकर एक गन ले लेता है लाना कहती कि मैं तो तुमें प्रोटेक करे ही थी मुझे लगा कि घर में कोई है प्लीज मुझे पर बिलिव करो मैं तुमसे बहुत प्यार करती हो इन सब बातों से होल्डन डिस्टर्ब हो जाता है वो यहाँ से चला गया अपने लॉयर के बास जाकर उन्होंने यह सब बात पुलीज को बता दि सारी स्टोरी सुनने के बात पुलीज को लगता है यह होल्डन ने अपने फादर का मर्डर किया उस्से वारेस कर लेते हैं पुलीज ने लाना के बारे में इन्वेस्टिकेशन की उन्हें बता चला कि Lana किसी और कंट्री में चली जा चुकी है सारा शक उसी पर चला जाता है फिर पुली स्टेशन में कनफेस करने के लिए निकोल पहुची वो गहती है Lana और मेरा अफेर था उसने मुझे Holden को Blackmail करने के लिए कहा था Blackmail से उन्हें बहुत सरे पैसे मिल सकते थे पर उसके बाद Lana ने Holden के फादर को मार डाला अगर वो उसे मार सकती है तो शायद मुझे भी मार सकती थी तो इसे वाज़े से निकोल ने उसे ब्रेक अप कर लिया उसका Holden का मारने का भी प्लान था उसे as a suicide वो stage करने वाली थी ये सब बाते सुनने के बाद Holden ने पुलिस से जोबी किया ये confirm हो जाता है Holden को चोड़ देते हैं उसे अब सारी property मिल चुकी है Holden का lawyer कहता है तुम्हारे फादर की toxicology report आये इसे पता चला उन्हें जहर दिया गया था उन पर वार करने से पहले ही उनकी date हो चुगी थी रात में फिर घर पर Holden murder weapon को ढून लेता है अंदेरे में से Nicole बहार आई वो Holden के पास आकर उसे किस कर लेती है मतलब सारा कुछ plan Holden और Nicole का था ये दोनों actual में एक दूसरे को बहुत पहले से जानते थे और डेटे दोने relationship में थे फिर इन दोनों ने मिलकर Holden के father को मार डाला पुलिस को लगता है कि Lana इस country से चली गए पर actual में Nicole ने Lana के कपड़े पहने थे उसका पास